लदाक से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां टैंकों के साथ अभ्यास कर रहे सेना के जवान हादसे का शिकार हो गए अभ्यास के दुरान नदी के जलस्तर बढ़ने से ये हादसा हुआ है लदाक के दोलत बे गोल्डी इलाके में टैंकों के साथ अभ्यास के दोरान नदी का जल्स तर बढ़ गया इस दोरान सेना के पांच जवानों की मौत हो गई रक्षा अधिकारियों ने बताया कि शुकरवार को लदाक में टैंक को नदी पार कराया जा रहा था यह रूटीन एक्सरसाइस थी इसी बीच अचानक नदी में सालाब आ गया और सेना के पांच जवानों की मौत हो गई इस हादसे में कुछ जवानों के खायल होने की भी सूचना है सेना के अधिकारियों के मुताविक सेना के जवान टैंकों के साथ भ्यास कर रहे थे दोलत बेग ओल्डी इलाके में नदी पार करते समय अचानक से जलस्तर बढ़ गया जलस्तर बढ़ने से टैंक पानी के भीतर ही फस गए आपको बता दें लदाक में पिछले साल भी एक दर्दनाख हादसा हुआ था जब सेना के गाड़ी 60 विट खाई में किर गई थी इस हादसे में 9 जवान शहीद हो गए थे सेना के काफिले में 5 गाड़ियां शामिल थी जिसमें 34 जवान सवार थे इस हादसे में एक जवान खायल भी हुआ था दरसल वाहन के ट्राइवर ने गाड़ी पर कंट्रोल हो दिया जिससे ट्रक खाई में जा गिरा प्योर रपोर्ट अर्थ प्रकाश टीवी